हेलो दोस्तों, मैं हूं Shiw Raj singh। स्वागत है आपका मेरे चैनल History with Singh में। दोस्तों आशा है आप लोग अच्छे से होंगे, बढ़िया अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। तो मैंने दोस्तों आपको जो है पंजाब का जो है पंजाब में मैंने पहले वीडियो बना चुका हूं, ये दूसरा वीडियो है, ठीक है। अगर आपने नहीं देखा है तो पंजाब वाला पहला वीडियो आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है, जिससे कि आपको और अच्छे से समझ में ये वीडियो आए, ठीक है। तो पिछली वीडियो में हम लोगों ने पढ़ा था जो गुरु नानक से लेकर के गुरु गोविंद, जो जितने गुरु परंपरा थे, गुरु थे और जो मिसल थे, उनके बारे में आपने पढ़ा था और पंजाब को भी समझा था, ठीक है। तो आज की वीडियो में दोस्तों हम आपसे चर्चा करेंगे पंजाब के साथ ब्रिटिश संबंध के बारे में, ठीक है, रणजीत सिंह के बारे में आप पढ़ेंगे, जानेंगे और रणजीत सिंह के प्रशासन को समझेंगे और जो आंग्ल सिख संघर्ष हुए हैं उस इसके बारे में इस वीडियो में समझेंगे, ठीक है। तो पीछे जो हम लोगों ने लास्ट छोटा छोड़ा था तो बंदा, ठीक है, बहादुर जो थे उनकी मृत्यु तक जो है उनकी हत्या की गई थी, वहां तक आपने पढ़ा था, ठीक है। अब उसके आगे से आइए आप देखिए, ठीक है। तो देखिए समय है 1726 ईस्वी का, ठीक, में पंजाब में नियुक्त मुगल सूबेदार जकरिया खां ने सिखों से समझौता करने के उद्देश्य से सिखों को जागीर और नवाबी देने का प्रस्ताव किया, ठीक। अब जकरिया खां द्वारा फैजलपुर के कपूर को जमींदार नवाब के रूप में मान्यता दी गई। आगे चलकर कपूर सिंह के नेतृत्व में पंजाब के सिख कृषक जो पृथक पृथक जत्थों में बटे हुए थे को संगठित कर एक ऐसे दल के रूप में विकसित किया जो दल खालसा के रूप में अस्तित्व में आया, ठीक। बहुत ध्यान से सुनिएगा। और देखिए उसके बाद कपूर सिंह की मृत्यु हो जाने के बाद जस्सा सिंह अहलूवालिया ने दल खालसा को अपना नेतृत्व प्रदान किया। जस्सा सिंह के नेतृत्व में ही दल खालसा 12 स्वतंत्र मिसल या जत्थों में विभाजित हो गया। अब देखिए 12 जो आ, मिसल थे आपके जो जत्थे थे, ठीक है, मिसल यानी समान, ठीक है। तो 12 जो मिसल थे इनको मैंने आपको पिछले वीडियो में बता दिया है, एक एक करके बता दिया है। उनके जो प्रमुख थे या जो उन्होंने जो स्थापित किए थे उनको मैंने पिछले वीडियो में बता दिया है, ठीक है। अब आइए देखिए, तो विभाजित हो गए। प्रत्येक मिसल का अपना एक झंडा, नाम तथा निशान होता था। सभी मिसलों के नेताओं की एक समिति होती थी जो सभी मिसलों के कार्यों का संपादन करती थी, ठीक है। सिखों को जोड़ने की अंतिम कड़ी थी सरबत खालसा।
ठीक, सरबत खालसा यानी वार्षिक बैठक को कहते हैं। ठीक, अब आइए, दल खालसा ने सत्रह सौ तिरपन ईस्वी में राखी प्रथा प्रारंभ की। ठीक, अभी भाई राखी प्रथा क्या है समझिए आप। राखी प्रथा की अंतर्गत दल खालसा प्रत्येक गांव से उपज का एक बटे पांच भाग लेकर के उसकी सुरक्षा का प्रबंध करता था। इस प्रणाली ने सिखों को राजनीतिक शक्ति के रूप में विकसित होने में सहायता पहुंचाई। ठीक, आगे देखिए, अफगान आक्रमण तथा मुगल सूबेदारों या गवर्नरों के अत्याचारों के कारण पंजाब में अव्यवस्था की स्थिति थी। ठीक है, आपने देखा था ना, पीछे आपने पढ़ा कि नादिर शाह का आक्रमण हुआ था, ठीक, और उसके बाद अहमद शाह अब्दाली का जो है आक्रमण हुआ था, तो अफगान आक्रमणकारी, ठीक, और मुगल सूबेदार या जो मुगल सूबेदार नियुक्त किए जाते थे ना, मैं आप पढ़े हैं जानते हैं, तो मुगल सूबेदार या गवर्नरों के अत्याचार के कारण पंजाब में अव्यवस्था की स्थिति थी। दल खालसा ने अव्यवस्था की स्थिति को समाप्त करने के उद्देश्य से राखी प्रथा प्रारंभ की थी। सिखों ने सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी के अंत तक पंजाब के समस्त मैदानी भाग और पूर्व में सहारनपुर में, पश्चिम में अटक तथा उत्तर में पहाड़ी भाग से लेकर दक्षिण में मुल्तान तक का अपना साम्राज्य विस्तार किया। इस प्रकार सिखों को एक स्वतंत्र राज्य की स्थापना में सफलता मिली, परंतु उनमें शासकीय इकाई का अभाव था। वे बारह मिसलों में बटे हुए थे। ठीक, तो यहां तक आपने समझा। अब आ जाइए, आ जाता है समय रणजीत सिंह का। ठीक है, रणजीत सिंह का जो शासन किया है इन्होंने सत्रह सौ बानवे से अठारह सौ उनतालीस ईस्वी तक इन्होंने शासन किया है। अब इनको देखिए, इनका जन्म जो है सत्रह सौ अस्सी ईस्वी में हुआ है। ये सुख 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 सुकर चकिया मिसल के, मिसल या लिखा होगा या मिसल लिखा होगा, ठीक है, सुकर चकिया मिसल या मिसल के थे। ठीक है, कहीं किताबों में मिसल होगा और कहीं मिसल होगा। और देखिए, ये सुकर चकिया मिसल के प्रधान महासिंह, ठीक है, के पौत्र थे।
और ये अब इनकी मृत्यु हो जाती है महासिंह की, कब होती है? ये होती है सत्रह सौ बानवे ईस्वी में, ठीक है। तो उस समय जो है रणजीत सिंह कितने वर्ष के थे? बारह वर्ष के थे, ठीक है। तो इनकी मृत्यु के बाद जो है बारह वर्ष की आयु में रणजीत सिंह सुकरचकिया मिसल के प्रमुख बनते हैं, ठीक है। रणजीत सिंह ने न केवल स्थानीय क्षेत्रों को जीतने की चेष्टा की, अपितु डोंगरों, नेपालियों और अफगानों के साथ भी संबंध स्थापित किए। सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में अफगानिस्तान के शासक जमान शाह, ठीक है, जमान शाह ने रणजीत रणजीत सिंह को लाहौर के प्रांतीय शासक पद जो है दिया, ठीक है। अब क्यों दिया, क्यों इसने कहा कि जो है लाहौर पे आप कब्जा कर लो, ठीक है, तो उसका एक कारण है। देखिए उसका कारण ये है कि ये जो जमान शाह था ये अहमद शाह अब्दाली का पोता था, ठीक है। तो इस वजह से ये पंजाब को जो है जमान शाह अपना मानता था, उस पे जो है पुश्तैनी अधिकार मानता था कि ये मेरा है, ठीक है। तो जमान शाह ने पंजाब पर कई बार आक्रमण किए, ठीक। तो पंजाब पर कई बार आक्रमण किए, तो उसमें एक बार जब आक्रमण करके वो वापस जा रहा था तो उसका जो है जो तोपें थी वो चिनाब नदी में गिर जाती हैं, ठीक है। तो वो तोप को जो है रणजीत सिंह ने निकलवा करके जो है वापस वहां भिजवा देता है जमान शाह के पास, ठीक है। तो इससे जो है खुश होकर के जो है और बोल देता है रणजीत सिंह को जमान शाह कि भाई आप लाहौर पे जाओ, कब्जा कर लो, अधिकार कर लो, ठीक है। तो ये जो है रणजीत सिंह जाकर के सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में लाहौर पे अधिकार कर लेते हैं, ठीक है। और देखिए अठारह सौ पाँच ईस्वी तक रणजीत सिंह ने अमृतसर और जम्मू पर भी अधिकार कर लिया, ठीक है। अब अमृतसर जो है किसके कब्जे में था? देखिए अमृतसर जो है भंगी मिसल, मिसल मैंने सब बताया है आपको, तो आप पूरा देख लीजिएगा पिछला वीडियो, पूरा डिटेल मैंने बताया है। तो होता क्या है कि जो अमृतसर भंगी मिसल के कब्जे में था उनसे जो है रणजीत सिंह छीन लेते हैं, ठीक है। आ जाइए आगे, ये देखिए मैं भी यहाँ पे एक दिखाया हूँ। ये जानकारी दोस्तों जो मैं आपको दे रहा हूँ ये नेट से मैंने जानकारी ली है और किताबों से जो है जानकारी लेके आपको बता रहा हूँ। तो देखिए मैंने एक नेट से ये मैप जो है किताब से नेट लिया हुआ है। तो देखिए ये जो है आपको यहाँ दिख रहा होगा अठारह सौ पाँच का, ये देखिए सिख राज्य आपको दिख रहा है ना, ये सिख राज्य आपको, सिख स्टेट आपको दिख रहा होगा। ये एरिया, ये उत्तर पश्चिम का क्षेत्र आपको दिख रहा है इंडिया का, ठीक। तो ये इस एरिया में आपका सिख स्टेट पंजाब राज्य था, ठीक। 1805 के लगभग ये, ये पोजीशन थी इनकी, ठीक। और देखिए इस प्रकार अब पंजाब की राजनीतिक जो है, राजनीतिक राजधानी लाहौर, आपने देखा कि रणजीत सिंह ने लाहौर जीता और अमृतसर भी जो है जीता। तो अब जो है इस जो रणजीत सिंह हैं इनके पास दोनों जो है, जैसे देखिए राजनीतिक राजधानी लाहौर और धार्मिक राजधानी जो थी अमृतसर, दोनों पर रणजीत सिंह का अधिकार हो गया, ठीक है। और रणजीत सिंह सिखों के सबसे महत्वपूर्ण सरदार बन गए, ठीक है। तो ये जो है स्टोरी यहाँ तक की है। और देखिए आगे 1808 ईस्वी में रणजीत सिंह ने सतलज नदी को पार किया और फरीदकोट, मालेरकोटला और अंबाला को जीत लिए। किंतु 1809 ईस्वी की अमृतसर संधि के द्वारा सतलज नदी के पार के प्रदेशों पर रणजीत सिंह ने अंग्रेजों के अधिकार को स्वीकार कर लिया। यह संधि चार्ल्स मेटकाफ और रणजीत सिंह के बीच हुई, ठीक। अब आप लोगों के लिए एक काम है, आप लोग मैप में जाएंगे और आप चाहे गूगल जो है मैप पे सर्च कर लीजिए, आप लोग देखिए कि सतलज नदी कहाँ पे बह रही है, रावी नदी कहाँ पे बह रही है, ठीक है। और जो है रावी हो गई, सतलज हो गए जो है, और इसके आसपास की कौन सी नदियाँ बह रही हैं, ये झेलम नदी कहाँ बह रही है, ये जो है नदियों को जो चार से पांच नदियाँ हैं इनको आप देखिए मैप में, ठीक है, कैसे कैसे बह रही हैं, तो आपको एक जो है आइडिया आपके मन में बैठेगा। तो यहाँ पे मैंने पॉइंट आपको बताया कि देखिए 1808 ईस्वी में रणजीत सिंह ने सतलज नदी को पार किया, ठीक। तो अब आप मैप में देखिए कि सतलज नदी कहाँ है, अब उसको ये जो है पार कर रहे हैं। देखिए मैप देखने से दोस्तों फ़ायदा होता है ना कि जैसे कोई पॉइंट है, अब आपने पढ़ा सतलज नदी, अब आप मैप में देखेंगे कि अच्छा सतलज नदी कहाँ पे है, कहाँ से किधर बह रही है, ठीक है। तो अब उसके बाद अगर आप देखोगे, मैप भी देखोगे तो आपके माइंड में ज़्यादा देर तक याद रहेगा। इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि आप लोग जो है मैप देखिए, ज़्यादा से ज़्यादा अपने नोट्स में मैप का उपयोग करिए और जो है बनाइए। तो क्या होता है, आकृति जो है ना अपने दिमाग में ज़्यादा देर रहती है। जैसे आप देखिए, आप लोग कोई किताबें पढ़ते हैं, वही राजा के बारे में स्टोरी है, आप पढ़ते हैं कि भाई ये राजा था, ऐसे जन्म लिया, ये शासन किया, इतने मरा, तो ये आपके दिमाग में देखिए ज़्यादा देर रहता नहीं। लेकिन अगर वही चीज़ को आपको पिक्चर में, मूवी में आप देखते हैं स्टोरी को, तो आपको बहुत दिनों तक याद रहता है।
है ना। तो ये फायदा है आपका पिक्चर का। तो आप जो है मैप का खूब प्रयोग किया करिए, ठीक है। तो आप देखिए, और फरीदकोट, मालेरकोटला, अंबाला को जीत लिया, ठीक। अब यहाँ तक आपका क्लियर हो गया था। आगे आइए, 1809 ईस्वी में अहमद शाह अब्दाली के पौत्र शाह शुजा को शाह महमूद ने अपदस्थ कर दिया, किंतु रणजीत सिंह की सहायता से शाह, शाह शुजा ने पुनः गद्दी प्राप्त कर लिया, ठीक। और देखिए, अब शाह शुजा जो इसने हटाया था गद्दी से, जो है शाह, शाह महमूद ने गद्दी से हटाया था, तो इसका अपने साथ में जो है दो जैसे दोस्त मोहम्मद और एक आदमी को, मतलब तीन लोगों की, दो लोगों के और सपोर्ट लेकर के शाह शुजा को हटाया था, ठीक है। आगे देखिए, गद्दी प्राप्त करने के बाद शाह शुजा ने रणजीत सिंह को प्रसिद्ध कोहिनूर हीरा जो नादिर शाह ने भारत से लूटा था प्रदान किया, ठीक। आगे देखिए, सिख सेनाओं के प्रधान सेनानायक हरि सिंह नलवा के अफगानों की को पराजित कर जमरूद पर अधिकार प्राप्त कर लिया। इस प्रकार खैबर दर्रे के पूर्व क्षेत्र पर रणजीत सिंह का अधिकार हो गया, ठीक। अब आप खैबर दर्रा भी देखिएगा कहाँ पे है, ठीक, सर्च करके देखिएगा। मृत्यु कितनी कब हुई, अठारह सौ उनतालीस में जो है इनकी मृत्यु हो जाती है रणजीत सिंह की, ठीक। फ्रांसीसी यात्री विक्टर जाकमा ने रणजीत सिंह की तुलना नेपोलियन बोनापार्ट से की थी। और उसके बाद देखिए, रणजीत सिंह के बाद उनका पुत्र जो है खड़ग सिंह गद्दी पर बैठता है, ठीक है। अब देखिए, रणजीत सिंह के बारे में किताबों में ऐसे पढ़ने को मिला कि ये जो है जैसे जो अंग्रेज़ थे, अंग्रेज़ से ये अंग्रेज़ तो आप जानते हैं कि भाई पंजाब तो बहुत ही उपजाऊ भूमि है, ठीक है। अब आज का जो हम लोग पंजाब देखते हैं दोस्तों, ये तो बहुत छोटा हिस्सा है। आज़ादी के बाद आप मैप में देखिएगा कि जो है पार्टीशन के बिफोर पार्टीशन जो आप मैप देखेंगे तब तो आपको समझ में आएगा कि पंजाब कितना बड़ा था, ठीक है। तो अभी जो आप, आप हम लोग मैप में देखते हैं पंजाब, तो पंजाब तो बहुत छोटा सा हिस्सा आप दिखाई पड़ता है, ठीक। तो पंजाब जो है बहुत बड़ा हिस्सा आपका, मतलब बहुत उपजाऊ ज़मीन थी उसकी। अंग्रेज़ों की नज़र उसमें जो है पड़ी हुई थी कि यार कब इसको जो है कब्जा करें इस पे, ठीक है। तो ये लोग घेरा भी डाल रहे थे और पूरी रणनीति भी बना रहे थे। तो लेकिन रणजीत सिंह, ऐसा किताबों में पढ़ने को मिला कि रणजीत सिंह ने जो है इस पे कोई रणनीति नहीं बनाई। जैसे कि वो कुशल सैनिक तो थे लेकिन कुशल राजनीतिज्ञ नहीं थे। जैसा उन्होंने देखा कि जो अंग्रेजों की आ, आप देख रहे हैं कि जो आप कब्जा करना जो है कब्जा कर रहे हैं, बढ़ रहे हैं, घेरा डाल रहे हैं, तो इस पे इन्होंने कोई जैसे विदेशों से सहायता और देशों से गठबंधन और राजाओं से गठबंधन या इस तरह का कोई कार्य इन्होंने नहीं किया। और युद्ध जैसे युद्ध करना भी अंग्रेज़ों से नहीं चाह रहे थे, बच रहे थे। वो ये चीज़ अपना मूड बना लिए थे कि आगे की पीढ़ी अपना समझेगी, ठीक है। तो वो जो है एक उन उन पे जो है झुकना झुकना झुकना, ये बस उनका रणनीति था कि मतलब उन्होंने एक्शन नहीं लिया, बस वो युद्ध से बचते रहे। कभी तो एक बार तो उन्होंने मूड भी बनाए कि लड़ना है, लेकिन फिर पीछे हो गए, ठीक। तो ये कमी जो है दिखती है जैसा कि किताबों में लिखा है रणजीत सिंह की, ठीक है। अब देखिए उसके बाद खड़क सिंह उनके पुत्र होते हैं। ऐसा किताब में लिखा है कि ये बहुत ही मूर्ख थे और अफीम का नशा करते थे, अफीम का जो है नशा ये करते थे, ठीक है। तो और इनके पास योग्यता भी नहीं थी। अब जैसा कि आप दोस्तों जानते हैं कि जब कहीं पे निरंकुश शासन होता है तो जहाँ जैसे राज राजा ही सब कुछ है, तो अगर निरंकुश शासक है और वो खत्म हो गया, मर गया, तो उसके बाद अगर सही उसका उत्तराधिकारी नहीं है, ताकतवर नहीं है, तो क्या होगा, खत्म हो जाएगा। तो उसी तरह रणजीत सिंह की जब मृत्यु हो गई तो उसके बाद जो पंजाब था जैसे बारूद की ढेर पे बैठा हुआ था, ठीक है, बारूद की ढेर पे बैठा हुआ था, और उसके बाद संभालने वाले उसके उत्तराधिकारी उसकी तरह नहीं थे, ठीक है। और ये अंग्रेज, उसके बाद क्या हो गया कि उथल पुथल पूरी मच गई। अब सत्ता प्राप्ति करने के लिए संघर्ष होने लगा, सेना जो है भी अपना आ, लग गई एक पार्टी दूसरी पार्टी को बनाने में, ठीक है। तो पूरा जो है यानी गुटबाजी पूरे उसके दरबार में हो गई, ठीक है। गुट बन गए और वो अपने अपने पक्ष के लोगों को शासन पे बैठाना चाह रहे थे, ठीक है। इसकी अभी उत्तराधिकारियों की चर्चा आपसे करते हैं, तब तक आइए प्रशासन, रणजीत सिंह का प्रशासन कैसा था उसे आप देख लीजिए। देखिए, रणजीत सिंह अपने आप को खालसा तथा सिख राष्ट्रमंडल का सेवक मानते थे, ठीक है। यद्यपि महाराज शासन का सूत्रधार था, फिर भी उसकी सहायता के लिए एक मंत्री परिषद होती थी, ठीक है। रणजीत सिंह ने राज्य को प्रांतों में बांट रखा था और उनमें से प्रत्येक एक नाजिम के अधीन होता था। प्रांत जिलों में बटे थे जो कारदार के अधीन होते थे और गांव में पंचायतें प्रभावशाली ढंग से कार्य करती थी। भूमि कर तैंतीस से चालीस प्रतिशत लिया जाता था। ठीक है, जब वो शासन कर रहे थे। बाकी उपजाऊ मिट्टी कैसी है क्या है उस पर भी विचार करते थे। और ये भी सख्त जो है आदेश दिया गया था सैनिकों को रणजीत सिंह के समय में कि किसी भी किसान को दिक्कत न हो, जब भी वो प्रस्थान कहीं पे जा रहे हैं तो फसल बचा करके ही जाएं, किसानों का फसल नुकसान न हो। ठीक है, तो इस तरह की हिदायत दी जाती थी सेना को। और देखिए न्याय उस समय कैसी थी, न्याय व्यवस्था, इसको आप समझिए। न्याय प्रणाली कठोर परंतु तुरंत थी। न्याय प्रणाली क्या थी? कठोर थी और तुरंत थी। आजकल जैसे न्यायालय की श्रृंखला नहीं थी, जैसे आज हम देखते हैं। न्याय प्रायः स्थानीय प्रश्न था, न कि देश का। स्थानीय प्रशासक स्थानीय परंपराओं के अनुसार न्याय करते थे। लाहौर में एक अदालत ए आला जो है, अदालत ए आला का क्या मतलब है? सबसे ऊंचा न्यायालय। ठीक है, तो अदालत ए आला था जो संभवतः प्रांतीय तथा जिला अदालतों से अपीलें सुनता था। अपराधियों के की देने के मतलब अपराधियों की देने की क्षमता पर आधारित बड़े-बड़े जुर्माने किए जाते थे। बड़े-बड़े अपराधी भी जुर्माना देने पर छोड़ दिए जाते थे। न्याय वास्तव में सरकार की आय का एक साधन माना जाता था। ठीक, अब आइए सैनिकों के बारे में समझिए। शासन जो क्या जो है किस तरह की सेना थी। जैसा कि आप समझिए, जेडी कनिंघम के शब्दों में समझिए, जेडी कनिंघम जो है रणजीत सिंह की सेना के बारे में क्या बता रहे हैं, इससे आपको उनके सैनिक की जो है क्षमता का पता लगेगा। देखिए बता रहे हैं जेडी कनिंघम कि रणजीत सिंह को अपने देश की सेना एक घुड़सवारों के झुंड के रूप में मिली। ठीक है, वीर किंतु युद्ध कला से अनभिज्ञ, परंतु मरते समय पचास हजार अनुशासित सैनिक। अब देखिए अनुशासित सैनिक माने आधुनिक जो है अस्त्र शस्त्र से लैस बन चुके थे और इनकी इसकी अतिरिक्त पचास हजार सुसज्जित स्वयंसेवी सेना और तीन सौ से अधिक तोपें इनके पास थी। ठीक है, तो अब अब देखिए दोस्तों, ये जो है जैसा कि आपने देखा कि और भी आपने पीछे लड़ाइयाँ, बक्सर का युद्ध देखा कि कैसे जो है आ, कितना जल्दी ये लोग यूरोपीय सेना से हार गए, अंग्रेजों से हार गए। तो ये रणजीत सिंह ने देखा था। ठीक है, तो इन्होंने कंपनी जैसे अपनी पूरी सुसज्जित अपनी सेना करी थी। जो अंग्रेज लोग अपने पूरा मिलिट्री का कैसे बनाए हैं, किस तरह से इन्होंने सैन सैन जो सैनिक हैं कैसे उनको अस्त्र शस्त्र से लैस कर रहे हैं, आधुनिक कैसे उनको जो है नेतृत्व दे रहे हैं, इस तरह का जो है व्यवस्था रणजीत सिंह ने किया। इनको जो है उसी तरह बनाया जैसे कि अंग्रेज अपनी सेना को बनाए हुए थे। तो इस तरह इन्होंने जो उच्च पद थे उस पे जो है यूरोपियों की भी भर्ती करी थी। जैसे जो घुड़सवार थे, जो पैदल सेना थी, उसको जो है फ्रांसीसी फ्रांसीसी को जो है उन्होंने नेतृत्व सौंपा हुआ था, कमांडर बनाया हुआ था, ठीक है। और जो तोप थे, तोप को जो है विशेषज्ञ मुसलमान मतलब मुसलमान को दिया था जो है। कहने का मतलब कि ये एक चीज़ इनकी खासियत ये भी थी कि ये हर धर्म से लोगों को, जैसे वित्तीय कार्यों में देखा हिंदू को उन्होंने रखा हुआ था, तोप तोप के लिए विशेषज्ञ मुसलमान को रखा था, और घुड़सवारी और उसके लिए पैदल सेना की जो है नेतृत्व करने के लिए फ्रांसीसी को रखा था, और भी जो फ्रांस आपके यूरोपीय लोगों को अपनी सेना में रखा था, जिससे कि सेना जो है बिल्कुल आधुनिक हो जाए, आधुनिकता से फिट हो और जो है सामना कर सके आज के समय के, आज के युद्धों का, ठीक है। तो उन्होंने आधुनिकता पे काम किया था, ठीक है। और इनका जो है जैसे मतलब रुझान भी ऐसा नहीं था कि मतलब सिखों के ही प्रति नहीं था, ये सब जाति को लेकर चलते थे। जैसा कि मैंने आपको बताया इनकी सेना में फ्रांसीसी भी थे, इनकी सेना में मुसलमान भी थे, इनकी सेना में जो है हिंदू भी थे, है ना। तो इस तरह जो है ये सभी धर्मों को लेकर के चलते थे। और जो है ये हो गया। अब आ जाइए रणजीत सिंह के उत्तराधिकारियों के बारे में चर्चा कर लेते हैं, ठीक है। तो देखिए रणजीत सिंह के जो है तीन लड़के होते हैं, कौन-कौन? खड़ग सिंह, ठीक है, और दूसरे लड़के होते हैं शेर सिंह, ठीक है, और तीसरे लड़के होते हैं दिलीप सिंह। अब देखिए खड़ग सिंह के बाद उनका लड़का नौनिहाल सिंह जो है गद्दी पर बैठता है, ठीक। तो अब आइए इनके जो है उत्तराधिकारियों को बारे में आप समझिए। तो देखिए कुछ समय बाद दरबार में विरोध, जब खड़ग खड़ग सिंह जो है गद्दी पर बैठते हैं तो कुछ ही, जैसा कि मैंने आपको बताया कि गुटबंदी चालू हो गई थी, गुटबंदी चालू हो गई थी और जो है एक एक पार्टी अपनी दूसरी अपने ही जो अपने मतलब मत के अपने ही पक्ष के शासक को गद्दी दिलाना चाह रही थी। ठीक है, तो अब देखिए कि खड़क सिंह को गद्दी से हटाकर बंदी बना लिया गया। तो क्या हुआ कि जब जो है गुटबंदी हुई तो खड़क सिंह उत्तराधिकारी थे, गद्दी पे बैठे थे, तो उनको जो है अब अपोजिट पार्टी हावी हो गई और खड़क सिंह को गद्दी से जो है बंदी बना लिया गया और उसके स्थान पर उनके उनके जो पुत्र थे नौनिहाल सिंह को सिंहासन पर बैठा दिया। ठीक है, नौनिहाल सिंह दरबार में डोंगरा बंधुओं गुलाब सिंह, ध्यान सिंह और सुचेत सिंह के प्रभाव को समाप्त करना चाहता था। अब देखिए ये दूसरी गुट है, अब इसको नौनिहाल सिंह क्या है समाप्त करना चाह रहा है, क्योंकि वे शेर सिंह के समर्थक थे। शेर सिंह कौन है? ये दूसरा लड़का है रणजीत सिंह का। ठीक, अब देखिए शेर सिंह रणजीत सिंह का दूसरा पुत्र था। स्वयं गद्दी पर बैठने के लिए उसने अंग्रेजों से समझौता किया था। ठीक, अठारह ईस्वी में शेर सिंह की हत्या कर दी गई और सितंबर अठारह में रणजीत सिंह के अल्पवयस्क पुत्र दिलीप सिंह को महाराज घोषित कर दिया गया। ठीक, दिलीप सिंह के शासनकाल में जो है अंग्रेजों ने पंजाब पर आक्रमण करके अधिकार कर लिया। ठीक, अब देखिए अब इनका इनको जो है अंतिम में जो अंतिम लड़ाई होती है, द्वितीय आंग्ल जो है सिख युद्ध होता है, उसमें जो है ये हारते हैं। और उसके बाद ये क्या हारते हैं तो भाई अंग्रेजों का बस लालच ही था कि कैसे जो है क्या दिमाग लगा करके कब्जा किया जाए। तो अंतिम में यही होता है कि जो दिलीप सिंह थे इनको जब सिख हार जाते हैं द्वितीय जो है सिख युद्ध में, आंग्ल सिख युद्ध में, तो इनको जो है पेंशन दे करके इंग्लैंड भेज दिया जाता है पढ़ने के लिए। ठीक, तो ये है। अब देखिए दो जो है युद्ध हुए हैं, प्रथम आंग्ल, आंग्ल यानी वही अंग्रेज और सिखों का युद्ध, दो हुए हैं, प्रथम और द्वितीय। प्रथम युद्ध हुआ है आपका जो है 1845 से 1846 के बीच में पहला युद्ध हुआ है। ठीक है, और अब इसमें देखिए छोटी-छोटी कई लड़ाइयाँ हुई हैं। ठीक है, और निर्णायक कौन सा है वो भी बताता हूँ। जैसे मुदकी की लड़ाई, फिरोज शाह की लड़ाई, बद्दोवाल की लड़ाई, अलीवाल की लड़ाई और सबराव की लड़ाई, ये देखिए निर्णायक युद्ध था। ठीक है, तो ये जो है इसमें जो है सिख पराजित होते हैं। और ये मैंने लड़ाई लिख दी है, ये देखिए जो एग्ज़ाम में आपके सुमेलित करने वाले क्वेश्चन में पूछता है, मुदगी की लड़ाई, फिरोजा की लड़ाई, ठीक है, तो इसलिए मैंने लिख दिया है, तो ध्यान से इसको जो है सुनिएगा, तो ये पूछता है एग्ज़ाम में, आप ध्यान दीजिएगा। तो उसके बाद देखिए अब दूसरी द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध में जो कब हुआ, 1848 और 1849 ईस्वी में। अब इस लड़ाई में दोस्तों जो है सिख जो है पूरी तरह पराजित हो जाते हैं और जो है पंजाब पर अंग्रेजों का कब्जा हो जाता है। इसमें कौन-कौन सी लड़ाई हुई, देखिए रामनगर की लड़ाई, चिलियान, चिलियानवाला की लड़ाई, गुजरात की लड़ाई, ठीक है, ये जो है तोपों की लड़ाई भी कहा जाता है, गुजरात की लड़ाई, ठीक है। तो इस युद्ध के बाद, द्वितीय सिख युद्ध के बाद जो है जो सिख हैं वो पूरी तरह पराजित हो जाते हैं और अंग्रेजों का पंजाब पे कब्जा हो जाता है, ठीक है। तो अब दोस्तों जो है आपको समझ में आ गया होगा, बाकी कोई कन्फ्यूजन होगी दोस्तों तो पूछ लीजिएगा। और किताब जैसा कि मैंने बताया है कि किताब एक ज़रूर पढ़िएगा, जिससे कि आपकी पूरी टॉपिक जो है अच्छे से क्लियर हो जाए। क्योंकि देखिए दोस्तों पूरा अगर आप मान लीजिए ऑब्जेक्टिव टाइप का अभी ले रहे हैं या आप एसी टाइप का या लॉन्ग टाइप का भी क्वेश्चन आप लिखेंगे तो किताब तो एक पढ़ना पड़ेगा। ये तो मेरा प्रयास है कि मैं आपको समझा दूं, ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें समझ में आ जाएं, लेकिन आप जब तक किताब भी नहीं पढ़ेंगे तो पूरा चीज़ें मतलब हो तो जाएगा, लेकिन और बढ़िया आपको परफॉर्मेंस मतलब बढ़िया से बढ़िया आपको अंक पाने हैं ना, तो एक किताब आप ज़रूर पढ़िए, ठीक है। और किताबों की चर्चा अगर आप किताब नहीं समझ में आएगा तो आप बता दीजिएगा कमेंट में, मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। तो बस दोस्तों ये वीडियो इसी पे समाप्त करेंगे, ठीक है। अब यहाँ तक आपने देखा है तो पक्का अच्छा लगा है तो लाइक करते हुए जाइएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। वीडियो आपने देखा इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।